आज से सोला सो साल पहले बद्ध्य एशिया से उठी हुण नामक एक बरबर जाती ने पूरे संसार को हिला दिया हुणों की बरबर सेनाओं ने अरब यूनान और यूरोब को राक का धेर बना दिया रोमन समराज्य को जड़ से मिठा दिया रूस को बरबाद कर वोलगा नदी को खून से तरपट कर दिया इरान को फते करते हुए हुणों के लशकर ने भारत पर हमला बोला और जल्द ही इन खूंखार हुणों ने गांधार, कस्मीर, मथूरा, राजस्थान, गुजरात और सिंध सहीत आधे भारत को विजई कर लिया इस पवित्र धर्ती को हुणों ने जम कर लूटा, मंदिरों को तोड़ा, राजियों को भोगा, और ओरतों को अपनी हवस का हिस्सा बना दिया पूरी भारत भूमीन हुणों के आतंग से त्राही माम हो उठी ऐसे वक्त में दुनिया से हुणों के आतंग का विनास करने निकला था भारत का एक समराड, जिसका नाम था इसकंद गुप्त आखिर कौन है ये समराट इसकंद गुप्त मगद की राज गद्धी पर बेठने वाले भूपती समराट इसकंद गुप्त जिनोंने भारस सहीद दुनिया बरसे खुंकार हुण लुटेरों का समूल खातमा कर दिया उनों की सल्तनते जिसके नाम से कपकपा जाती वो समराट इसकंद गुप्त उनों की राजा को ही युद्ध के मेदान से गसीट कर पाटली पुत्र ले गया सो राजा और 130 रियासते उसके जंडे के नीचे थी जिसकी सेना में 3 लाख पेदल सेनिक, 1200 खुंकार हाथियों का जुंड और 40,000 तिरंदाज एक इशारे पर तबाही मचा दे थी गांदार से बंगाल तक और गिरनार से हिंदु कुस्तक के इलाकों को उसने विजई कर लिया आकरांता और हिंदुओं के बीच की दिवार था वो जिसका पूरा जीवन भारत की रक्षा में बीता उसने न तो कभी विवाह किया नहीं सत्ता का सुख भोगा जमीन पर सोकर जिसने राते गुजारी भूके रहकर जिसने युद्ध लड़े ऐसे समराट की कीरती आज मैं आपको सुनाता हूँ तो आईए डिमांडिंग पंडित के साथ जानते हैं मगद के भूपती समराट इसकंद गुप्त का इतियास जिनों ने इस संसार से आतंकी हुणों का वजूद मिटा दिया उम्मीद हैं आप इस वीडियो को लाइक जरूर करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं इस वीशन 455 तक सिंद, पंजाब, कश्मीर, गांदार और काशी को विजई कर हुणों ने गंगा और जमुना तक बढ़त बना ली जल्द ही हुण पूरे भारत को तबाह करने का इरादा कर चुके थे जब पूरा भारत संकट के गेरे में आया, तब 17 साल के मगद के युवराज इसकंद गुप्त ने इना पराजित खुंखार हुण लुटेरों के आतंग से भारत को आजाद करवाने की परतिग्या ली और तुरंत भारत भर में फेली मगद की सेनाओं को राजदानी पाठली पुत्र में एकत्रित कर दिया और उनसे कहा उन हुणोंने हमारे धर्म और राष्ट्र पर हमले किये हमारी मा बहनों पर नजरे उठाई मंदिरों गुरु कुलों को तोड़ कर उन्होंने हमारी वीर्ता को ललकारा क्या आप भी तुमारी आत्मा चितकारती नहीं, क्या तुमारे रक्त में उबाल नहीं आता, अता मेरी परतिग्या है, जब तक मैं इस दर्ती से हुणो का समूल खात्मा नहीं कर दूँगा, तब तक मैं सेनिक वस्त्रों में ही रहूंगा, जमीन पर सोकर राते अपनी मा को अपना मुह नहीं दिखाऊंगा, अधाम सत्रों को दिखा देंगे, कि जब आरियों की संताने तलवारों को थाम ले, तो परिणाम क्या होता है, सेना ने परति उत्तर में कहा, हे आरियपती समराट, आप से ही ख्षत्रियों का सरूचा है, रण में, वन में, वि मगद की विशाल सेनाओं के साथ हुनों पर चड़ाई कर दी, भूपती समराट का पहला हमला गुप्त सत्ता के निकट इस्थापित, तीन हुन राज्यों पर हुआ, इतनी बरबरता से इसकंद गुप्त ने हुनों को तबाह किया, कि हुनों की सल्तनत का पुठी, मगद का विशाल सेलाब रण गुमी में उत्रा और हुनों द्वारा इस्थापित तीनों रियासतों पर मगद का द्वज लहरा दिया, हुनों के कटे मुंडों के साथ इसकंद गुप्त ने राजदानी पाठली पुत्र में परवेश किया, हुनों पर पहली बार किसी ने हमला करने क सहस किया, इस गठना से गंगा गाटी में बेटा हुन सत्ता का मुख्य सरदार खुशनेवाज क्रोध से बर गया, परंतु उसने सीधे गुप्त सत्ता से टकराने के बजाई, इसकंद गुप्त के पडोसी राज्जी मालवा पर हमला किया, बरबरता की काली तलवारों के राजा बंदू वर्मा ने हुनों की खुंखार सेना से डर कर मालवा दुर्ग के द्वार बंद कर दिये, और इसकंद गुप्त से रक्षा की गुहार लगाते हुए एक पत्र लिखा, यह पत्र पाते ही इसकंद गुप्त ने मगद से प्रस्थान किया, और एक विराट सेना के साथ आर्य पती ने क्षिप्रा नदी को पार कर मालवा देश में परवेश किया, इसकंदा के आने की खबर सुन हुणों के पाउं थर थर कापने लगे, इन कापते हुणों पर मगद की सेनाए काल बनकर तूट पड़ी, इसकंद गुप्त का हमला इतना बयानक था कि पू कि आगे मालवा की सत्ता जुक गई और बन्धू वर्मा ने इसकंद गुप्त को अपना अधीपती शुविकार कर लिया, इसी समय इसकंद गुप्त को अपने पिता कुमार गुप्त कीमरत्यू का संदेश मिला, इसकंद गुप्त ने तुरंत मगद की तरफ कोच कर दिया, इधर राजदानी पाठली पुत्र राजा कुमार गुप्त की मृत्यू के बाद युद्ध का मेदान बन गईुद्ध मानो नियती बना, मगद का सीहासन खून से सन गया। इसकंद गुप्त के सभी भाईयों रिष्टेदारों के मद्य सत्ता को लेकर भयंकर युद्ध छिड़ गया। आज के पठना की दर्ती को भीमका युद्धाओं ने रक्त से नहिला दिया। तभी इसकंद गुप्त ने अपनी सेनाओं के साथ राजदानी पाठली पुत्र में परवेश किया। इसकंद गुप्त के युद्ध भुमी में आते ही मेदान में सन्नाटा पसर गया। मगद की सत्ता का सबसे तगड़ा दावेदार मेदान में उतर चुका था। और जल्द ही भुपती समराट इसकंद गुपत ने मगद की राज सत्ता पर अपना दावा ठोग दिया और विक्रमा दित्य की उपादी धरण कर ली। का नामो निशान मिटाने की कसम खाते हुए मगद की और प्रस्थान कर दिया। युद्ध भुमी में तेज आंधियों के साथ बवंडर उठा। और तभी दो हाथों में तलवार लिए समराट इसकंद गुपत ने युद्ध के मेदान में परवेश किया। युद्ध भुमी में आते ही सकंद गुपत ने रण भुमी में ऐसा कतले आम मचाया कि गंगा का बहाव भी लाल पड़ गया। इसकंदा की एक आवाज पर हिंदू युद्धाओं ने शत्रूओं के मस्तक उतारने शुरू किये। हिंद्वी तलवारों ने मुंड के मुंड काट डाले। समराट रण भुमी के बीच में थे। उन्होंने हुण नरेश खुमान को बीच रण से पकड़ लिया और उसे गसीट कर पाठली पुत्र ले गए। जहां उसकी छाती पर पाउं गाड कर समराट ने उससे माफी मंगवई और फिर कभी बारत ना आने की शर्त पर उसे अटक दरिया के पार भेज दिया गया। समराट ने सिंद से यवनों की सत्ता को ड़हा दिया। कई दसकों बाद कश्मीर में पुना एक आरिय राज्य की स्थापना की गई। मात्र गुप्त को कश्मीर का सामंत न्यूक्त किया गया। गांदार को पुना आरिय सत्ता में मिला लिया गया। सेनापती बंदू वर्मा के नेत्रत्व में एक भारी लशकर सिंद के पार बेजा गया जिसने सुदूर खुरासान और फारस के परवतों तक मगद का द्वज लहरा दिया इस सब के इतर समराट इसकंद गुप्त मालवा की कुमारी देव सेना से प्रेम करते थे पर समराट के ह हिंसक स्वभाव के कारण देव सेना उनसे दूर ही रही इसकंद गुप्त मस्तकों को काट काट कर उज्जेन के महाकाल से क्समा मांगता और पुन उसी कारिये में लग जाता इन कारियों से देव सेना ने इसकंद गुप्त को हिंसक माना भूपती समराट इसकंद गुप्त सत्ता की चाह कभी रखी नहीं उसने कहा जो केवल खडग और तलवारों पर इत्राते हैं उन्हें मेहलों और भवनों का लोब नहीं होता उसका संपूर्ण जीवन युद्ध युद्ध और सिर्फ युद्ध में बीता उसके ही प्रताप से आज बारत का अस्तित्व कायम रहा बीतरी शिलालेख में लिखा है कि उसकी कीरती की कहानिया सदेव हर हिंदू के मुख पर रहेगी पर आज बारत में कोई उनका नाम भी नहीं जानता अगर आपका हिरिदय कहे तो इस वीडियो को शेर करें लाइक करें कमेंट में जै मगद राज भूपती समराट इसकंद गुपत जरूर लिखें भूपती अर्थार्थ पृत्वी का विजेता आपका आभार धन्यवाद जुड़े रहिए